Hello everyone, welcome to rpscstudyhub. Ras Mains question answer की सीरीज चल रही है। सीरीज 23 तक हम डिस्कस कर चुके हैं। आज हम बात करेंगे सीरीज 24 के बारे में, जिसमें हम कुछ प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। तो आइए डिस्कस करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, संगठन किसे कहते हैं? संगठन किसे कहते हैं? ये पेपर थर्ड का है, लोक प्रशासन, पब्लिकेट। संगठन किसे कहते हैं? 2 मार्क्स का, या ये 2 मार्क्स में पूछ सकते हैं, 5 मार्क्स में, लेकिन अभी हम बात करेंगे 2 मार्क्स के अकॉर्डिंग, यानी fifty two, fifteen to twenty words. Okay, तो आंसर को किस तरह से हम लिखेंगे? किसी निश्चित उद्देश्य की पूर्ति हेतु एकाधिक व्यक्ति जब किसी संरचना का निर्माण करते हैं तो वह संगठन कहलाता है। किसी निश्चित उद्देश्य की पूर्ति के लिए एकाधिक व्यक्तियों का संगठन या एकाधिक व्यक्तियों की संरचना का निर्माण करना ही संगठन कहलाता है। ऐसे भी आप लिख सकते हैं, तो अपनी लैंग्वेज बनाकर लिख सकते हैं, लेकिन कीवर्ड्स जो है उद्देश्य की पूर्ति, एकाधिक व्यक्तियों की संरचना, इस तरह से आप लिख सकते हैं। दूसरा प्रश्न है, प्रेरणा से आप क्या समझते हैं? प्रेरणा, अभिप्रेरणा और प्रेरणा। ओके, ये यहाँ पर है प्रेरणा। वह मनोवैज्ञानिक तत्व जिनसे कर्मचारी संतुष्ट होकर अपना सर्वोत्तम प्रदर्शन करने के लिए प्रेरित होता है। एक मनोवैज्ञानिक तत्व जिससे कर्मचारी संतुष्ट होकर अपना सर्वोत्तम प्रदर्शन करने के लिए प्रेरित होता है, उसे ही हम प्रेरणा कहते हैं। यानी एक मनोवैज्ञानिक तत्व है जिससे कर्मचारी क्या होता है, संतुष्टि तो प्राप्त करता ही है, साथ में जितना भी सर्वोत्तम अपना जो एफिशिएंसी है या प्रदर्शन करता है उसके लिए प्रेरित करने वाला जो तत्व है वही क्या है, प्रेरणा। ओके, सब मैं 20 वर्ड्स, ओके, 15 टू 20 वर्ड्स प्रश्नों की बात करूंगी आज, जिसमें हम बात करेंगे दो नंबर, दो नंबर के जो क्वेश्चन है, आंसर है, उन्हीं के बारे में हम बात कर रहे हैं। और सारे प्रश्न जो है वो पब्लिकेट लोक प्रशासन से रिलेटेड है, पेपर थर्ड के पार्ट है। ओके, नेक्स्ट प्रश्न है हमारा आदेश की एकता। आदेश की एकता आंसर कैसे लिखेंगे? कार्य के दोहरेकरण से बचने के लिए अधीनस्थ अधिकारी द्वारा केवल एक ही उच्च अधिकारी द्वारा आदेश प्राप्त किया जाना। कार्य के दोह-, दोहरीकरण से बचने के लिए, कार्य का क्या होता है, कई बार दोहराव हो जाता है, तो उससे बचने के लिए क्या कहता है, अधीनस्थ अधिकारी केवल एक ही उच्च अधिकारी से आदेश प्राप्त करेगा, ये इसकी शर्त होती है। यानी उच्च अधिकारी के द्वारा अधीनस्थ अधिकारी को क्या आदेश देना, और उच्च अधिकारी भी क्या होगा, केवल एक ही होगा, जिससे क्या होगा, कार्य में दोहराव नहीं होगा। कार्य का दोहराव करने से समय बचत होगी। इसके अलावा अधीनस्थ अधिकारी जो है वो पूर्ण एफिशिएंसी से काम कर पाएगा। तो इसमें शर्त क्या होगी, अधीनस्थ अधिकारी केवल एक उच्च अधिकारी से आदेश प्राप्त करेगा, जिससे कार्य के दोहराव से बच पाएगा। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं पर्यवेक्षण।
पर्यवेक्षण में क्या होगा? उच्च अधिकारी द्वारा अधीनस्थ के कार्यों का कार्य सुधार के उद्देश्य से निरीक्षण करना पर्यवेक्षण कहलाता है। ऑब्जर्वेशन, पर्यवेक्षण क्या हो गया कि उच्च अधिकारी क्या करेगा, अधीनस्थ अधिकारी को कार्य सौंपता है तो उन कार्यों का क्या है, निर्देश करेगा, उसको निरीक्षण करेगा ताकि क्या हो, कार्य में सुधार हो, उसे हम पर्यवेक्षण बोलेंगे। तो डेफिनेशन में हम कैसे करेंगे कि उच्च अधिकारी द्वारा अपने अधीनस्थ अधिकारी के कार्यों को सुधार, कार्य सुधार करने के उद्देश्य से निरीक्षण करना, ठीक है, उसको निर्देशन देना, ये सब क्या है, पर्यवेक्षण कहलाता है। उसको सुपरवाइज करना, ओके, सुपरवाइजर जो होता है वही, यही काम होता है पर्यवेक्षण करना। तो इस तरह से आज हमने प्रश्न डिस्कस कर रहे हैं हम बहुत सारे। इसके अलावा हम नेक्स्ट प्रश्न में चलते हैं। सरकार एक आदर्श नियोक्ता अवधारणा से आप क्या समझते हैं? सरकार एक आदर्श नियोक्ता, ठीक है, इसके ट्वेंटी वर्ड्स में भी आ सकता है, फिफ्टी वर्ड्स में भी, लेकिन आज हम बात कर रहे हैं ओनली ट्वेंटी वर्ड्स की। आंसर को किस तरह से लिखेंगे? सरकार द्वारा कार्मिकों की भर्ती में निष्पक्षता, पदोन्नति, पदोन्नति विकास, कल्याण एवं पेंशन का पर्याप्त ध्यान रखते हुए गरिमापूर्ण सेवा प्रदान करने का अवसर उपलब्ध करवाना ही क्या है, सरकार एक आदर्श नियोक्ता। इसमें क्या होगा, सरकार द्वारा कार्मिकों की भर्ती में निष्पक्षता ली जाएगी, पदोन्नति का विकास किया जाएगा, कल्याण एवं पेंशन को पर्याप्त ध्यान रखता रखा जाएगा, जिससे गरिमापूर्ण सेवा प्रदान करने का अवसर भी उपलब्ध कर होगा। तो इन सभी का जो है हम समावेश करते हुए आंसर को लिखेंगे। क्या? कार्मिकों की भर्ती में निष्पक्षता, पदोन्नति विकास, कल्याण एवं पेंशन का पर्याप्त ध्यान रखना, गरिमापूर्ण सेवा प्रदान करने का अवसर देना, ये सारे ही क्या है, सरकार को एक आदर्श नियोक्ता बनाते हैं। ओके, तो इस तरह से आज हमने ये प्रश्न डिस्कस करे। I hope आज के प्रश्न आपको काफ़ी अच्छे लगे होंगे। अच्छे लगे हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, इसके अलावा सब्सक्राइब करिए करिएगा चैनल को। आप जितना ज़्यादा सब्सक्राइब करेंगे, शेयर करेंगे तो मुझे भी क्या मोटिवेशन मिलेगा, और ज़्यादा से ज़्यादा लोग अगर वीडियो को देखते हैं और लाइक करते हैं तो मुझे मोटिवेशन मिलता है और मैं क्या करूँगी, वीडियो और भी अच्छे अच्छे क्वेश्चन जो है लेकर आऊँगी। सो आई होप आप सब अच्छे होंगे। Thank you for watching.